तो दोस्तों, आज की हमारी video dog deworming के ऊपर होने वाली है। सबसे आसान तरीका बताऊंगा आपको deworming का, और video को लास्ट तक देखना deworming की पूरी जानकारी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अमन शर्मा आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल डोगरा वॉरियर में। तो दोस्तों, आज एक और video लेके आया हूं मैं dog deworming के ऊपर। दोस्तों, video में आगे बढ़ने से पहले नीचे दिए गए लाल रंग का बटन दबा के हमारा channel subscribe कर लें, बेल आइकन के नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो दोस्तों, आज video लेके आया हूँ आपके लिए मैं ये deworming के ऊपर। काफ़ी दोस्त मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ रहे थे deworming के बारे में, तो सोचा इस टॉपिक पे भी एक video बना लूँ। तो दोस्तों, जब ये बचपन में तीन महीने से पहले इनको हम लिक्विड डिवॉर्मर के साथ deworming करते हैं इसकी, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ वो निमोसिड सिरप है। दोस्तों, आपको पहले भी मैंने एक दो video में उसका बारे में बताया हुआ है। दोस्तों, आपको मार्केट में बहुत सारे डिवार्मर मिल जाएंगे, जैसे वर्म स्टॉप हो गया, Wormhalt हो गया, स्काई वर्म हो गया। दोस्तों, मैं सिर्फ बेसिक साल्ट जो puppy पे यूज़ करते हैं वही यूज़ करता हूँ। दोस्तों, इसकी डोज़ एक के जी वेट पर एक एम एल दी जाती है और उसको देने का तरीका भी दोस्तों आपने देख लिया होगा। सिरिंज में भर के आसानी से उसके मुंह में डाल के दे दें उसको। तो, तो दोस्तों, तीन महीने के बाद जब डॉग दस के जी का हो जाता है तब मैं ये यूज़ करता हूँ easypet की टैबलेट। दोस्तों, ये भी दस के जी पर बॉडी की वेट के ऊपर दी जाती है एक टैबलेट। दोस्तों, अगर आपने भी डॉग रखा है और आपने भी कभी ये टैबलेट दी होगी तो आपने देखा होगा डॉग इसको बहुत कम खाते हैं। दोस्तों, इसकी कुछ स्मेल ही कुछ ऐसी होती है। आप देख रहे होंगे मैंने एक अंडा उबाल के साइड पे रखा हुआ है और ये पीस के थोड़ा सा ऊपर छिड़क दूंगा। तो दोस्तों, ये सबसे आसान तरीका होता है, डॉग अंडा खाएगा और उसके ऊपर ये आसानी से इसको खा लेगा। तो दोस्तों, तीन महीने के बाद जो डॉग का deworming का शेड्यूल रहता है वो तीन तीन महीने पर होता है। अगर आप अपने कुत्ते को, डॉग को नॉन वेज चिकन खिलाते हो तो आप ये दो महीने में कर सकते हैं deworming इसकी। तो दोस्तों, बस आप भी अगर deworming करेंगे इसी तरह अंडे पे छिड़क के अपने डॉग के आगे रखते हैं तो डॉग बिल्कुल आसानी से इसको खा लेगा। आप देख रहे होंगे, ऐसे तो ये बिल्कुल भी खाता नहीं कभी भी टैबलेट, ये आज आसानी से खा रहा है, आप देख रहे होंगे। दोस्तों, आपको कुछ थोड़ी सी निशानियाँ बता दूं जिससे आप पहचान सकें कि हमारा डॉग को deworming की ज़रूरत है। दोस्तों, अगर आपने देखा होगा कई बार डॉग घास खाते हैं तो वो घास अपने नेचुरल deworming करने के लिए खाते होते हैं, मिट्टी भी खाते देखे होंगे आपने। दोस्तों, कई बार डॉग की आंखों के साइड पे कीचड़ आ जाता है, कई बार वो अपने पेट को खुजलाता रहता है अपने पैरों के साथ, और दोस्तों कई बार वो सुस्त हो जाता है, बहुत ज़्यादा सुस्त रहता है वो। तो दोस्तों, इस कंडीशन में समझ लें आपको डॉग को deworming की ज़रूरत है। दोस्तों, जब तक आप deworming उसकी नहीं करेंगे तो उसकी प्रॉपर अच्छी ग्रोथ नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो video को लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना आपने भी अपने डॉग की deworming की या नहीं की अभी तक। दोस्तों, channel subscribe जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी video शेयर करें। दोस्तों, जल्दी मिलूंगा आपके साथ अगली video में, तब तक के लिए दोस्तों राम राम।